bollywood की कंट्रोवर्शियल क्वीन Kangana Ranaut आए दिन किसी न किसी बात को लेकर सुर्खियों का हिस्सा बनी रहती है और अक्सर Kangana bollywood सितारों को अपने निशाने पर लेते हुए नजर आती है। बता दें कि Kangana Ranaut का रियलिटी शो लॉकअप लगातार सुर्खियों में रहता था। हाल ही में शो की होस्ट Kangana Ranaut ने एक के बाद एक कई बड़े बयान दे डाले। उन्होंने bollywood के काले सच के बारे में भी बात की। Kangana Ranaut अक्सर फिल्म इंडस्ट्री में अपने संघर्ष के बारे में बात करती रहती है। उन्होंने शो की कंटेस्टेंट सायशा शिंदे से कहा कि इंडस्ट्री में शारीरिक शोषण काफ़ी आम बात है। Kangana Ranaut ने कहा, फिल्म इंडस्ट्री में या फैशन इंडस्ट्री में खासकर यंग लोगों का शारीरिक शोषण करना काफ़ी आम बात है। हम कितना भी इंडस्ट्री के बचाव में बोले, लेकिन ये सच है। ये कई तरह के अवसर देती है, लेकिन ये कई सपनों को भी घाव देकर स्थायी रूप से तोड़ देती है। ये काला सच है। Kangana Ranaut की बात करें तो उन्होंने पहले भी कई बार इस मुद्दे के खिलाफ आवाज़ उठाया है और कहा है कि bollywood में शोषण काफ़ी आम बात है। Kangana Ranaut ने मीटू मूवमेंट के बारे में भी बात की और कहा कि जिन महिलाओं ने कई बड़े चेहरों पर आरोप लगाए थे वो अब नज़र भी नहीं आ रही है। उन्होंने कहा, जब यह मीटू मूवमेंट हुआ, क्या हुआ उसका? कुछ नहीं। वो लड़कियां जो बाहर आई थी गायब है, सबकी सब इस ग्रह से ही गायब है। जिनको मैंने सपोर्ट किया था मुझे ही इंडस्ट्री में बैन कर दिया गया और लड़कियां गायब है। Kangana Ranaut ने ये बातें सायशा शिंदे से सनसनीखेज खुलासे के बाद कही। सायशा शिंदे ने शो में खुलासा किया था कि कैसे उनके फेवरेट डिजाइनर ने उन्हें एक बार अपने होटल रूम में बुलाया था। उन्होंने साथ ही सात आठ लड़कों को भी बुलाया था। सायशा शिंदे ने कहा था, ये एक ऐसा सच है जो मैंने कभी किसी को नहीं बताया। ये भारतीय डिज़ाइनर मेरे फेवरेट थे। जब मैं उनसे मिली तो काफ़ी अधिक प्रभावित हो गई। मैंने उन्हें गले लगाया और हम इंटीमेट भी हुए। बाद में मुझे पता चला कि फैशन डिज़ाइनर ने सात आठ लड़कों के साथ ऐसा किया था। फिलहाल इस समय Kangana Ranaut की इन बातों ने लोगों का ध्यान खींचा है। बता दें कि ये पहली बार नहीं है जब Kangana Ranaut ने bollywood का पर्दाफाश किया हो। इससे पहले भी Kangana Ranaut ने कई बार bollywood का काला सच दुनिया के सामने खोलकर रख दिया है। तो दोस्तों, Kangana Ranaut के बयान को लेकर आपका क्या कहना है? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।